महाराष्ट्र में चुनाव की घोषणा हो चुकी है। राज्य में 20 नवंबर को वोट डाले जाएंगे। 23 नवंबर को चुनाव के परिणाम सामने आएंगे। इसी बीच Congress ने राज्य के विभिन्न रीजन के लिए अपना वरिष्ठ पर्यवेक्षक नियुक्त कर दिया है। राजस्थान के पूर्व सीएम Ashok Gehlot और डिप्टी सीएम Sachin Pilot को बड़ी जिम्मेदारी दी गई है। Congress की ओर से जारी प्रेस रिलीज में कहा गया है कि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने एआईसीसी के वरिष्ठ पर्यवेक्षक और स्टेट इलेक्शन सीनियर कोऑर्डिनेटर को नियुक्त किया है। मुंबई और कोंकण, विदर्भ, अमरावती और नागपुर, मराठवाड़ा, वेस्टर्न महाराष्ट्र, नॉर्थ महाराष्ट्र के लिए वरिष्ठ पर्यवेक्षक नियुक्त किया गया है। बता दें कि 5 नाम सामने आए हैं जिनको Congress ने यह जिम्मेदारी दी है। आपको बता दें कि 5 क्षेत्रों में नियुक्त किए गए पर्यवेक्षक आखिर कौन से हैं। मुंबई और कोंकण क्षेत्र के लिए Ashok Gehlot और G Parameshwar, वहीं मराठवाड़ा के लिए Sachin Pilot, Uttam Reddy, वहीं विदर्भ के लिए Bhupesh Baghel, Charanjeet Singh Channi, Umang Singhar, पश्चिम महाराष्ट्र के लिए TS Singh Deo, MB Patil, वहीं उत्तर महाराष्ट्र के लिए Naseer Hussain, Anasuya Seethakka. वहीं Ashok Gehlot का जिक्र कर लें तो राजस्थान के पूर्व सीएम Ashok Gehlot Congress के वरिष्ठ नेता हैं। उन्हें हरियाणा विधानसभा चुनाव का वरिष्ठ पर्यवेक्षक नियुक्त किया गया था। इससे पहले पार्टी ने उन्हें लोकसभा चुनाव के दौरान अमेठी का भी विशेष पर्यवेक्षक बनाया था। Sachin Pilot की जिक्र करें तो Sachin Pilot राजस्थान के टोंक से विधायक हैं। बता दें कि Sachin Pilot के पास राजनीति का लंबा अनुभव है। वह Ashok Gehlot सरकार में डिप्टी सीएम रह चुके हैं। उनके पास केंद्र में भी काम करने का अनुभव है। Bhupesh Baghel की अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ के पूर्व सीएम हैं Bhupesh Baghel. Congress ने फिर उन्हें बड़ी जिम्मेदारी दी है। उन्हें इससे पहले लोकसभा चुनाव में रायबरेली का पर्यवेक्षक घोषित किया गया था। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।